जीवन के आखरी 40 सेकंड में, अगर व्यक्ति चेतन है या वो किसी प्रतिष्टि जगा में है, तो हर इंसान के साथ स्पष्ट रूप से ऐसा होगा. काल भहरव का मतलब है, वो जो काले हैं, ये उनका एक आयाम है, इसे कई तरीकों से देखा गया है, ये शिव का एक भयंकर रूप है, जब वो विनाश करने लगे, किसी चीज का विनाश नहीं, समय का विनाश. देखिए, सभी बहुत एक चीजों की एक समय सीमा होती है, है ना, अगर मैं आपके समय का विनाश कर दूँ, तो सब खत्म, तो काल भहरफ का मतलब यही है, क्यूंकि ज्यादतर लोग जीवन अच्छे से जीने का फैसला नहीं करते, उनकी एक इच्छा होती है, कम से कम उनकी मृत्यू शांदार तरीके से हो, यही छोटी सी इच्छा लाखों लोगों को काशी खींच लाती है, मरने के लिए, तो जीवन के अंतिम चरण में लोग आए, क्यूंकि वो शांदार तरीके से नहीं जी पाए, उनका सपना था कि वो कम से कम शांदार तरीके से मरे, शांदार तरीके से मरने का मतलब है कि मृत्यू से ना सिर्फ शरीर का त्याग हो बलकि मृत्यू से परम मुक्ती तक पहुँच पाएं इस बात की गैरंटी थी कि अगर आप काशी आते हैं तो आपको मुक्ती मिल जाएगी भले ही पूरी जिंदगी आप बेहत बुरे इंसान क्यू न रहे हों तो तमाम बेकार लोगों ने वहाँ आना शुरू कर दिया क्यूंकि उन्होंने बुरे तरीके से जीवन जिया था और वो शांदार तरीके से मरना चाहते थे इससे बेकार लोगों की संख्या बढ़ने लगी फिर शिव बोले ये जगा खराब होती जा रही है इतने बेकार लोगों के कारण वो जगा खुद भी खराब बन गई इसलिए वो बोले इसे कंट्रोल करना ज़रूरी है जिसे आज भैरवी यातना कहते हैं उसे उन्होंने ही शुरू किया था आपको पता है यातना का क्या मतलब है? यातना का अर्थ है भयंकर पीड़ा ऐसा आपके साथ नर्क में होता है पर वो इसे आपके साथ यहीं कर देंगे जीवन के आखरी 40 सेकेंड में अगर व्यक्ति जेतन है या वो किसी प्रतिष्टित जगा में है तो हर इंसान के साथ स्पष्ट रूप से ऐसा होगा चाहे मृत्यू का कारण कुछ भी हो चाहे मृत्यू अधिक उम्र के कारण हो या वीमारी आखरी 40 सेकेंड में कई जन्मों के एक अत्रित कर्म तेज गती से नजर आते है उस पल इन 40 सेकेंड में ही अगर आपने अज्यानता का जीवन जिया है अगर आपने अचेतना का जीवन अचेतना के कई जीवन जिये है इन 40 सेकेंड में अगर आप थोड़ी जागरुकता बनाए रखें तो वो कहते हैं कि आप कई जन्मों के कत्रित कर्म से मुक्त हो जाएंगे आप सिर्फ 40 सेकेंड के लिए एक तीवर पीड़ा से गुजरेंगे और फिर शुद्ध हो जाएंगे और विलीन हो जाएंगे मूल्य रूप से अध्यात्मिक्ता का मतलब आपके जीवन को तेज गती से भगाना है आपका कश्ट बहयंकर हो सकता है क्योंकि सब कुछ तीवर गती से गटित हो रहा है जिसे आप 10 सालों तक खींचते वो मान लीजिए एक महीने में हो रहा है तो आप जिस कश्ट से गुजरते हैं उसकी तीवरता बहुत अधिक होती है आनंद और खुशी के पल हो सकते हैं मगर कश्ट बहयंकर होता है क्योंकि चीजें आपके अंदर तेज गती से घटित होती है तो कम से कम अपने जीवन के अंत में आप प्रक्रिया को तेज करना चाहते है तो बहरवी यातना ये सब एक शक्तिशाली प्रतिश्चित स्थान के कारण होता है प्रतिश्चित स्थान का अर्थ ये है एक चीज तो यही है कि ये जीवन केंदरित हो जाए इसका मतलब है कि जीवन इतना एकाग्र हो जाए कि वो जबरदस्त गती से कर्म के इंधन को जला दे कुछ समय बाद जब आपको इसकी आदत हो जाएगी तो और यातना नहीं होगी वो बस जलता रहेगा दरसल आप तेज गती से चक्कर काट रहें तो यही एक प्रतिष्टित स्थान का मकसद है काशी महत्वपूर्ण है क्यूंकि जिस तरह से उसे बनाया गया उसकी कला, उसकी सुन्दर्ता उन दिनों कहते हैं कि धर्ती पर कोई दूसरा शहर इतना सुन्दर नहीं था ये सब चीजें मिलकर वो एक बड़ा आकर्शन बन गया उन्होंने लोगों का ध्यान खीचने के लिए वो वातावरन तयार किया तो काशी सिर्फ सुख और सुन्दर्ता नहीं है वो ऐसी जगा है जहां लोग दुख के सबसे तीवर रूप को जहलते हैं क्यूंकि वो जीवन को बहुत तेज गती से भगा आतेते हैं कई जन्मों की चीजें एक ही पल में जल जाती हैं पूर्वारुपमिवा बन्धनान नित्योर भुक्षिया हाम्रता